Hello friends, welcome to my YouTube channel Samrat education. दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को Bsc Agriculture 3rd semester के विषय agricultural microbiology का पंद्रह बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक बताने वाला हूं, जो कि पिछले एग्जाम में पूछा गया सभी टॉपिक है। तो आप लोगों को यदि इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, मैसेज करके आप लोग इसका पीडीएफ ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Rizosphere. Rizosphere क्या होता है? तो पौधे की जड़ के आसपास की मिट्टी जहां जड़ से पलायन होता है और सूक्ष्म जीव वैज्ञानिक गतिविधि असाधारण रूप से उच्च होती है, उसे Rizosphere कहते हैं। Rizosphere किसे कहते हैं? पौधे के जड़ के आसपास का वह क्षेत्र जहां जड़ से पलायन होता है और सूक्ष्म जीव वैज्ञानिक गतिविधि असाधारण रूप से उच्च होती है, उसे Rizosphere कहते हैं। इसके बाद है नाइट्रीकरण। नाइट्रीकरण क्या होता है? नाइट्रीकरण एक जैव रासायनिक क्रिया है जिसमें अमोनिया के ऑक्सीकरण से नाइट्राइट एवं नाइट्रेट बनते हैं। यह नाइट्रोजन चक्र की एक महत्वपूर्ण अवस्था होती है। सबसे पहले नाइट्राइट जीवाणु नाइट्रोसोमोनास एवं नाइट्रोकोकस अमोनिया का ऑक्सीकरण करके नाइट्राइट में परिवर्तित करते हैं। तो आ, नाइट्रीकरण क्या होता है? नाइट्रीकरण एक जैव रासायनिक क्रिया है जिसमें अमोनिया के ऑक्सीकरण से नाइट्राइट एवं नाइट्रेट बनते हैं। यह नाइट्रोजन चक्र की एक महत्वपूर्ण अवस्था होती है। सबसे पहले नाइट्राइट जीवाणु नाइट्रोसोमोनास एवं नाइट्रोकोकस अमोनिया का ऑक्सीकरण करके नाइट्राइट में परिवर्तित करते हैं। इसके बाद है परपोषी बैक्टीरिया, हेटेरोट्रॉफिक बैक्टीरिया। तो परपोषी बैक्टीरिया क्या होता है? परपोषी बैक्टीरिया का उपयोग प्रतिजैविक बनाने, दूध से दही बनाने में किया जाता है। लेग्यूमिनेसी कुल के पौधे की जड़ों में उपस्थित परपोषी बैक्टीरिया नाइट्रोजन स्थिरीकरण का कार्य करता है। परपोषी बैक्टीरिया क्या होता है? परपोषी बैक्टीरिया वह बैक्टीरिया होता है जिसका उपयोग प्रतिजैविक बनाने, दूध से दही बनाने में किया जाता है। दलहनी फसलों की पौधों की जड़ों में उपस्थित परपोषी बैक्टीरिया नाइट्रोजन स्थिरीकरण का कार्य करता है। अब देखेंगे अर्थवार्म, केचुआ। केचुआ क्या होता है? यह एक मुक्त स्थलीय अकशेरुकीय प्राणी है तथा ये रात्रिचर प्राणी है। रात्रिचर का मतलब दोस्तों रात्रि में कार्य करता है या रात्रि में चलता है। दिन में ये बिलों में रहकर बिल बिलों में रहकर अपना दोस्तों जीवन यापन करता है या बिल मिट्टी को छेद कर वह निकल कर बनाता है। खेत व बगीचों की जमीन में उपस्थित मिट्टी तथा मिट्टी के छोटे छोटे टुकड़ों के बीच इनको देखा जाता है। इनके उत्सर्जी मल को वर्मी कंपोस्ट कहते हैं। तो केचुआ क्या है? केचुआ एक मुक्त स्थलीय अकशेरुकीय प्राणी है। ये रात्रिचर प्राणी है। दिन में ये बिलों में रहते हैं।
बिल मिट्टी को छेद कर व निगल कर बनाते हैं। खेतों व बगीचों की जमीन में उपस्थित मिट्टी तथा मिट्टी के छोटे छोटे टुकड़ों के बीच इनको देखा जा सकता है। इनके उत्सर्जी मल को वर्मी कंपोस्ट कहते हैं। आगे देखते हैं जीवाणुओं के समान लक्षण, कैसे पता करेंगे कि ये जीवाणु है, किस कौन सा लक्षण हमें देखने को मिलेगा उसके ऊपर, तो देखते हैं। जीवाणु मृदा, जल, वायु एवं सभी वास परिस्थितियों, जंतु एवं पादपों की देह के भीतर एवं बाहर, यहाँ तक कि बर्फ की परतों पर भी पाए जाते हैं। इनकी दैहिक संरचना अत्यंत सरल, एक कोशिकी प्रोकैरियोटिक प्रकार की होती है। तो जीवाणु का समान लक्षण क्या है? अभी हमने दो पॉइंट देखा कि जीवाणु जो होता है वह लगभग सभी स्थानों पर पाया जाता है। इसकी जो दैहिक संरचना होती है वह बहुत ही सरल और एक कोशिकी प्रोकैरियोटिक प्रकार की होती है। कुछ जीवाणु में हरित लवक पाया जाता है जो अपना भोजन भी स्वयं बनाते हैं। इसमें केंद्रक सुस्पष्ट नहीं होता, केंद्रक कला तथा केंद्रिका भी नहीं पाया जाता है। इनमें अलैंगिक प्रजनन की क्रिया सामान्यतः विखंडन द्वारा होता है। जीवाणुओं में अलैंगिक प्रजनन की जो प्रक्रिया होती है वह सामान्यतः विखंडन द्वारा होती है। इसमें सत्तर एस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं। तो यह था जीवाणु का सामान्य लक्षण। इस प्रकार हम जीवाणु को देखकर उसके लक्षणों से जीवाणु का पता लगा सकते हैं। तो अभी तक मैंने आप लोगों को क्या क्या बताया, Rizosphere. Rizosphere क्या होता है? पौधे की जड़ के आसपास की मिट्टी जहां जड़ से पलायन होता है और सूक्ष्म जीव विज्ञान की गतिविधि असाधारण रूप से सबसे उच्च होती है, उसे Rizosphere कहते हैं। उसके बाद मैंने बताया नाइट्रीकरण। नाइट्रीकरण क्या होता है? नाइट्रीकरण एक जैव रासायनिक क्रिया है। इसमें अमोनिया के ऑक्सीकरण से नाइट्राइट एवं नाइट्रेट बनते हैं। यह नाइट्रोजन चक्र की एक महत्वपूर्ण अवस्था है। सबसे पहले नाइट्राइट जीवाणु नाइट्रोसोमोनास एवं नाइट्रोकोकस अमोनिया का ऑक्सीकरण करके नाइट्राइट में परिवर्तित कर देते हैं। इसके बाद मैंने बताया परपोषी बैक्टीरिया। परपोषी बैक्टीरिया क्या होता है? परपोषी बैक्टीरिया का उपयोग प्रतिजैविक बनाने, दूध से दही बनाने में किया जाता है। दलहनी फसलों की पौधों की जड़ों में उपस्थित परपोषी बैक्टीरिया नाइट्रोजन स्थिरीकरण का कार्य करता है। इसके बाद मैंने बताया केचुआ। केचुआ क्या है? केचुआ एक मुक्त स्थलीय अकशेरुकी प्राणी है। ये रात्रिचर प्राणी है। दिन में ये बिलों में रहते हैं। बिल मिट्टी को छेद कर या निगल कर बनाते हैं। खेतों व बगीचों की जमीन में उपस्थित मिट्टी तथा मिट्टी के छोटे छोटे गोलियों के बीच या टुकड़ों के बीच इनको देखा जा सकता है। इनके उत्सर्जी मल को वर्मी कंपोस्ट कहते हैं। इसके बाद हम लोग देखें जीवाणु के समान लक्षण। जीवाणु के समान लक्षण क्या है? जीवाणु भूमि, जल, वायु पर सभी परिस्थितियों में पाया जाता है। हम कह सकते हैं कि जीवाणु सभी स्थानों पर विद्यमान है। इनकी दैहिक संरचना अत्यंत सरल एक कोशिकी प्रोकैरियोटिक प्रकार की होती है। कुछ जीवाणु में हरित लवक पाया जाता है। इसमें केंद्रक सुस्पष्ट नहीं होता, केंद्रक कला तथा केंद्रिका नहीं पाई जाती है। इसमें अलैंगिक प्रजनन की क्रिया सामान्यतः विखंडन द्वारा होती है। इनमें सत्तर इस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं। तो यह था जीवाणु के समान लक्षण। अब हम देखेंगे कार्बन नाइट्रोजन का, कार्बन नाइट्रोजन अनुपात का कृषि में महत्व।
कार्बन नाइट्रोजन अनुपात का कृषि में क्या महत्व है? तो मृदा में नाइट्रोजन की प्रत्येक इकाई के लिए कार्बन की दस इकाई पर है। जैसे दोस्तों यदि दस किलो हम लोग कार्बन लेंगे तो उसमें सिर्फ एक किलो नाइट्रोजन का प्रयोग होगा। तो वही बताया जा रहा है कि मृदा में नाइट्रोजन की प्रत्येक इकाई के लिए कार्बन की दस इकाई लेते हैं। तो अब देखेंगे मृदा में कार्बन नाइट्रोजन का अनुपात का महत्व क्या है। तो मृदा में पोषक तत्वों की उपलब्धता कार्बनिक पदार्थों की मात्रा पर निर्भर करती है। दलहनी फसलों की अवशेषों में कार्बन एवं नाइट्रोजन अनुपात कम होने के कारण ये सूक्ष्म जीव द्वारा कम समय में आसानी से विघटित कर दिए जाते हैं। इसके कारण ये फसलें मृदा में नाइट्रोजन एवं कार्बनिक पदार्थों की मात्रा बढ़ाने में सहायक होती हैं। तो यह था मृदा में कार्बन और नाइट्रोजन अनुपात का महत्व। सॉरी, कृषि में क्या है इसमें दोस्तों जो मृदा होता है, हम लोग क्या देख रहे हैं फिर से आप लोग समझिएगा। हम लोग देख रहे हैं कि कृषि में कार्बन नाइट्रोजन के अनुपात का क्या महत्व है। तो फिर समझिएगा कि मृदा में जो पोषक तत्व की उपलब्धता होती है वह कार्बनिक पदार्थ के मात्रा पर निर्भर करती है। इसके बाद जो दलहनी फसल की अवशेष होते हैं उनमें कार्बन एवं नाइट्रोजन का अनुपात कम होता है। इसका अनुपात कम होने के कारण सूक्ष्म जीवों द्वारा कम समय में आसानी से विघटित कर दिए जाते हैं। इसी कारण ये फसलें मृदा में नाइट्रोजन एवं कार्बनिक पदार्थों की मात्रा बढ़ाने में सहायक होती हैं। तो यह था कार्बन नाइट्रोजन का अनुपात कृषि में महत्व। आगे देखते हैं जैव अवक्रमण या बायोडिग्रेडेशन। जैव अवक्रमण एक पदार्थ का एक जैव रासायनिक प्रतिक्रियाओं के माध्यम से नए यौगिक में परिवर्तन कहलाता है। जैव अवक्रमण क्या होता है? जैव अवक्रमण को वैकल्पिक रूप से बायोडिग्रेडेशन कहते हैं। बायोडिग्रेडेशन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा माइक्रोबियल जीव चयापचय या एंजाइमेटिक क्रिया के माध्यम से रूपांतरित या परिवर्तित होते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? जैव अवक्रमण कहते हैं। फिर समझ लीजिएगा जैव अवक्रमण क्या होता है। यदि आपको पूछ लिया जैव अवक्रमण क्या होता है तो आप बता सकते हैं जैव अवक्रमण वह प्रक्रिया होती है जिसमें पदार्थ का जैव रासायनिक प्रतिक्रिया के माध्यम से नए यौगिक में परिवर्तन किया जाता है। अब देखेंगे हम लोग सहजीवी नाइट्रोजन स्थिरीकरण, थोड़ा विस्तार से देखेंगे इसको। सहजीवी नाइट्रोजन स्थिरीकरण क्या होता है? तो इसे नाइट्रोजन यौगिकीकरण जीवाणु भी कहा जाता है। सहजीवी नाइट्रोजन स्थिरीकरण को नाइट्रोजन यौगिकीकरण जीवाणु भी कहा जाता है। तो एग्जाम पूछ सकता है कि नाइट्रोजन यौगिकीकरण जीवाणु क्या है। तो जैविक स्थिरीकरण इन जीवाणुओं में उपस्थित एक एंजाइम द्वारा संभव हो पाता है जिसे नाइट्रोजिनेज कहा जाता है। भूमि में नाइट्रोजन की कमी को कुछ हद तक दूर करने में जीवाणु द्वारा नाइट्रोजन स्थिरीकरण का महत्वपूर्ण योगदान होता है। तो भूमि में मुख्यतः दो प्रकार से जीवाणु जीवाणु पाए जाते हैं जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने में सक्षम होते हैं। इनमें से पहला वो होता है जो भूमि में स्वतंत्र रूप से रहता है। और दूसरा वह होता है जो सामान्य पौधे की जड़ों, सामान्य दलहनी पौधों की जड़ों में ग्रंथिकाओं में रहकर नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है। तो यह कुल दो प्रकार के नाइट्रोजन स्थिरीकरण के जीवाणु पाए जाते हैं। पहला वह जो भूमि में स्वतंत्र रूप से स्थिर होता है, स्वतंत्र रूप से घूमता रहता है और चाहे जहाँ पर भी नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है। और दूसरा वो होता है जो दलहनी फसलों की जड़ों की ग्रंथिकाओं में रहकर नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है। आगे चलते हैं। दूसरे प्रकार के जीवाणु सहजीवी नाइट्रोजन यौगिकीकरण की प्रक्रिया द्वारा वातावरण में नाइट्रोजन को अमोनिया के रूप में उपलब्ध कराते हैं और ये सहजीवी जीवाणु पौधे की जड़ों की ग्रंथिकाओं में बढ़ते हैं तथा गुणन करते हैं और अपनी बढ़त के लिए ये जड़ों से कार्बोहाइड्रेट तथा खनिज के रूप में भोजन पाते हैं या भोजन को लेते हैं। नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु के न होने पर दलहनी फसलों की जड़ों में ग्रंथिकाएं नहीं बनती हैं, जिससे उन पौधों को नाइट्रोजन नहीं मिल पाता है। अब देखेंगे azola क्या है। azola पानी में पनपने वाला एक छोटा बारीक पौधे की प्रजाति का है, जिसका वैज्ञानिक नाम फर्न है। azola की पंखुड़ी में एनाबीना नामक नील हरित काई की जाति का एक सूक्ष्म जीव होता है, जो सूर्य के प्रकाश में वायुमंडलीय नाइट्रोजन का यौगिकीकरण करता है और हरे खाद की फसल को नाइट्रोजन की पूर्ति कराता है। तो azola क्या है? azola पानी में पनपने वाला छोटा बारीक पौधे के जाति का होता है, जिसका वैज्ञानिक नाम फर्न होता है। azola की पंखुड़ी में एनाबीना नामक नील हरित काय की जाति का एक सूक्ष्म जीव होता है, जो सूर्य के प्रकाश में वायुमंडलीय नाइट्रोजन का यौगिकीकरण करता है और हरे खाद की फसल को नाइट्रोजन की पूर्ति कराता है। अब हम लोग देखेंगे मृदा सूक्ष्म जीव विज्ञान। तो क्या होता है मृदा सूक्ष्म जीव विज्ञान? विज्ञान की वह शाखा जिसमें मृदा में सूक्ष्म जीवों, उनके कार्यों और मिट्टी के गुणों को वे किस प्रकार प्रभावित करते हैं, इन सभी बातों का अध्ययन किया जाता है, उसे मृदा सूक्ष्म जीव विज्ञान कहा जाता है। तो मृदा सूक्ष्म जीव विज्ञान क्या होता है? विज्ञान की वह शाखा जिसमें मृदा में सूक्ष्म जीवों, उनके कार्यों और वे मिट्टी के गुणों को किस प्रकार प्रभावित करते हैं, इन सभी बातों का अध्ययन किया जाता है, उसे मृदा सूक्ष्म जीव विज्ञान कहते हैं। अब देखेंगे मृदा सूक्ष्म जीव विज्ञान विज्ञान की कृषि में भूमिका। तो मृदा सूक्ष्म जीव विज्ञान कृषि में किस प्रकार अपनी भूमिका निभाते हैं? पहला दोस्तों कि सूक्ष्म जीव जो होते हैं वो मिट्टी की उर्वरता बढ़ाने में मदद करते हैं। अगला पॉइंट, राइजोबियम और एजोटोबैक्टर आदि जैसे कुछ जीवाणु पौधे के साथ सहजीवी संबंध बनाते हैं और रूट नोड्यूल भी बनाते हैं। अगला पॉइंट है, सूक्ष्मजीव पोषक चक्रण में भी मुख्य भूमिका निभाते हैं। सूक्ष्मजीव पोषक चक्रण में भी मुख्य भूमिका निभाते हैं। अगला पॉइंट है, सूक्ष्मजीव मिट्टी के पीएच को बनाए रखने में भी मदद करते हैं, लेकिन पोषक तत्व और खनिज संतुलन स्थापित करते हैं। तो सूक्ष्मजीव विज्ञान कृषि में क्या महत्व है, क्या भूमिका है? पहला कि मिट्टी की उर्वरता बढ़ाने में मदद करते हैं। दूसरा, राइजोबियम और एजोटोबैक्टर आदि जैसे कुछ जीवाणु पौधे के साथ सहजीवी संबंध बनाते हैं और रूट नोड्यूल भी बनाते हैं। अगला पॉइंट है, सूक्ष्म जीव पोषक चक्रण में भी मुख्य भूमिका निभाते हैं। अगला पॉइंट है सूक्ष्म जीव मिट्टी के पीएच को भी बनाए रखने में मदद करते हैं। आगे चलते हैं, देखेंगे नील हरित शैवाल। यह एक जीवाणु फाइलम होता है जो प्रकाश संश्लेषण से ऊर्जा उत्पादन करता है। यहाँ जीवाणु के नीले रंग के कारण इसका नाम साइनो से पड़ा है। नील हरित काई वायुमंडलीय नाइट्रोजन यौगिकीकरण करके धान की फसल को आंशिक मात्रा में नाइट्रोजन की पूर्ति कराता है। तो यह था नील हरित शैवाल। नील हरित शैवाल क्या होता है? नील हरित शैवाल एक जीवाणु फाइलम होता है जो प्रकाश संश्लेषण से ऊर्जा का उत्पादन करता है। यह जीवाणु के नीले रंग के कारण इसका नाम साइनो पड़ा है। नील हरित काई वायुमंडलीय नाइट्रोजन यौगिकीकरण के द्वारा धान की फसल को आंशिक मात्रा में नाइट्रोजन की पूर्ति कराता है। आगे देखेंगे कार्बन चक्र में जीवाणु की भूमिका। तो जीवाणु पौधे और जंतुओं के शरीर को विघटित करते हैं। प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक कार्बन डाइऑक्साइड की अपर्याप्त मात्रा की भरपाई करते हैं। प्रकाश संश्लेषण कार्बन डाइऑक्साइड या बाइकार्बोनेट को मृदा पादपों, जीवाणुओं और शैवाल को कार्बनिक यौगिकों में परिवर्तित करता है। तो यह था कार्बन चक्र में जीवाणु की भूमिका। क्या भूमिका है कार्बन चक्र में जीवाणु की? जीवाणु पौधे और जंतु के शरीर को विघटित करते हैं। प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक कार्बन डाइऑक्साइड की अपर्याप्त मात्रा की भरपाई करते हैं। प्रकाश संश्लेषण कार्बन डाइऑक्साइड या बाइकार्बोनेट को मृदा पादपों, जीवाणुओं और शैवाल में कार्बनिक यौगिकों को परिवर्तित करते हैं। अगला है सूक्ष्म जीव विज्ञान। तो सूक्ष्म जीव विज्ञान क्या होता है? अभी मैंने एक परिभाषा बताया, दूसरा परिभाषा है सूक्ष्म जीव विज्ञान। विज्ञान की वह शाखा जिसमें उन सजीवों का अध्ययन करते हैं जिन्हें नग्न आंखों से नहीं देख सकते, उसे ही सूक्ष्म जीव विज्ञान कहते हैं। आगे देखेंगे जू सॉरी जैव उर्वरकों को विस्तारपूर्वक समझाइए। जैव उर्वरक क्या होते हैं उन्हें विस्तारपूर्वक समझाइए। तो कुछ ऐसे जीवाणु जो पौधे के साथ असहजीवी रूप में रहकर वायुमंडलीय नाइट्रोजन को मृदा में स्थिर कर देते हैं, उन्हें जैव उर्वरक कहते हैं। ये चार प्रकार का होता है। पहला होता है माइक्रोफास जैव उर्वरक, दूसरा होता है एजोटोबैक्टर जैव उर्वरक, तीसरा होता है राइजोबियम जैव उर्वरक और चौथा होता है नील हरित शैवाल जैव उर्वरक। तो जैव उर्वरक क्या होता है? कुछ ऐसे जीवाणु जो पौधे के साथ असहजीवी रूप में रहकर वायुमंडलीय नाइट्रोजन को मृदा में स्थिर करते हैं, उसे जैव उर्वरक कहते हैं। ये चार प्रकार का होता है। पहला माइक्रोफास जैव उर्वरक, दूसरा एजोटोबैक्टर जैव उर्वरक, तीसरा राइजोबियम जैव उर्वरक और चौथा नील हरित शैवाल जैव उर्वरक। आगे देखते हैं सहजीवन की क्या विशेषताएं हैं। तो सहजीवन दो प्राणियों में पारस्परिक लाभजनक आंतरिक साझेदारी होती है। यह सब सहभागिता के दो पौधे या दो जंतुओं के बीच या पौधे और जंतु के पारस्परिक संबंध में हो सकता है। या हम कह सकते हैं सहजीवन दो प्राणियों के बीच या दो जंतुओं के बीच एक पारस्परिक साझेदारी होती है जिसमें दोनों का कुछ न कुछ लाभ होता है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं मैंने आप लोगों को जितना बताया समझ में आया। और यदि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए दोस्तों इसको शेयर भी जरूर कीजिएगा। और इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, मैसेज करके आप लोग इसका पीडीएफ भी ले सकते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।